नमस्कार, आप देख रहे हैं ABPLIVE और आपके साथ मैं हूं वंशिका शर्मा। महाराष्ट्र के बीड से चोरी का एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है। घटना पिछले ही शनिवार की है, जब चार चोरों ने मिलकर महज दो मिनट में ही एसबीआई बैंक की ATM मशीन को उखाड़ लिया और उसे पिकअप वैन से बांधकर भाग गए। लेकिन ये मामला तब सुर्खियों में आया जब ATM मशीन को हाईजैक करने का ये नजारा सीसीटीवी कैमरा में कैद हो गया। वीडियो में साफ देखा गया कि कैसे पहले दो मुंह छिपाए चोर हाथ में पीली रस्सी लेकर अंदर घुसते हैं और ATM मशीन को रस्सी से बांधकर खींचते हैं। देखते ही देखते वीडियो में सामने आते हैं इनके दो और साथी, जिसके बाद ये चारों चोर मिलकर केवल दो मिनट के अंदर ATM मशीन को पिकअप वैन से बांधकर भागने में कामयाब हो जाते हैं। सबसे चौंकाने वाली बात तो यह है कि इस ATM मशीन में कुल इक्कीस लाख तेरह हजार सात सौ की नकदी मौजूद थी। इस ATM मशीन को ले जाने का दृश्य सीसीटीवी कैमरा में कैद हो गया। जैसे ही इसकी जानकारी बैंक कर्मचारियों के साथ साथ पुलिस को हुई तो महज चार घंटे में इकसठ किलोमीटर तक पीछा करने के बाद आखिरकार पुलिस ने ATM मशीन को बरामद कर लिया। दिलचस्प बात यह है कि इस मशीन में मौजूद इक्कीस लाख तेरह हजार सात सौ रुपए की नकदी को वापस ले लिया गया है। धरूर पुलिस इंस्पेक्टर देवीदास वाघमरे ने अपने स्टाफ के साथ ये कार्रवाई की है और पुलिस अभी भी चारों फरार आरोपियों को तलाश कर रही है। ऐसी ही खास खबरों के लिए जुड़े रहिए ABPLIVE पर।